दोस्तों स्वागते आप सभी का BSC and NSC अड़ा में उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप सभी लोग सवस्त होंगे और आप सभी लोग की ट्रेडिंग अच्छी चल रही होगी जिस तरह से हमारे स्टॉक्स अपने टार्गेट्स को अचीव कर रहे हैं तो उम्मीद यही करता आप सभी लोग प्रॉफिट में चल रहे होंगे तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं आज का जो हमारा स्टॉक था उसने कैसा परफॉर्म किया और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है आज का हमारा स्टॉक था KPR मिलका इसे बाय करना था 627 के उपर और सोट सेल करना था 619 के नीचे अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तो यह स्टॉक ओपन हुआ था 625 पर और उसके बाद यह जरा सही उपर गया यानि कि इसने आज हाई मारा 627.5 का और वहीं से यह स्टॉक 615 का था और उसके बाद उससे भी नीचे गिरा और इसने लो मारा है आज 602 का तो इस तरह से दोस्तों इस स्टॉक ने अपने टार्गेट 2 को भी अचीव किया और उसके बाद भी काफी नीचे तक गिरा और इसने आपको एक बहुत ही अच्छा प्रोफिट बुक करने का आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं विद प्रॉपर टार्गेट और स्टॉप लॉस को लगाते हुए आप इसे बाई कर सकते हैं 447 पर पहला टार्गेट 450 का दूसरा टार्गेट 455 का अगर यही नीचे गिरना सुरू होता है त 438 पर पहला टार्गेट 435 का दूसरा टार्गेट 430 का और दोस्तो इस स्टॉक में स्टॉप लॉस रहेगा फाइब पॉइंट का तो कल की हमारी इंट्राडे की ट्रेड आई सी आई सी आई पोटेंशिल लाइफ इंसोरेंस बाई 447 शॉट सेल 438 एंड़ इस्टॉप लॉस iis five point तो दोस्तो बहुत ही अच्छ से ट्रेड डालिए in Tradet Trading Rules को जुरूर ही follow करीए मैं आपको फिर से एक बार याद दिला देता हूं कि आपको क्या rules को follow करना यानि कि rules क्या है in Tradet Trading करने के rule number 1 आपको हमेशा ही minimum profit सबसे पहले book कर लेना चाहिए जो भी आपका minimum profit हो 2 points, 3 points, 4 points, 1 point जो भी आपने minimum profit समझें आप उसको अवस्थे ही book कर लें Rule number 2 stop loss को हमेशा लगाए Stop loss के बीना आप अप trading कभी भी मत करिए और हमेशा target और अपना stop loss यानि entry और exit हमेशा ही fix रखिए आपको जुआ की तरह से कहीं भी entry नहीं लेना और कहीं भी exit नहीं करना है आपको यानि कि पहले से पता होना चाहिए कि मैं यहाँ पर entry लूँगा और यहाँ पर exit हो जाओगा और over trading कभी भी नहीं करनी है अगर दोस्तो आपने यह 3-4 rules follow कर लिए यानि minimum profit, stop loss और over trading नहीं करना तो यकीन मानिए end of the month, end of the week आप हमेशा ही profit में रहेंगे तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो like ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंती सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको अपना DMAT account खुलवाना है तो नीचे description box में मैंने link दिया है आप उस पे click करके अपना या अपनी family members में से किसी का भी DMAT account खुलवा सकते हैं और next day से हमारे साथ trading सुरू कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही आप सभी से कल फिर मुला कात होगी एक नए वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद